अब बॉर्णी यह इंग्लिज स्पोकेन की दूसरी वीडियो है दूसरी क्लास है हमने इसके पहले क्लास में पढ़ा था कि हम अपना इंट्रोडक्शन कैसे देते हैं जरुजत पढ़े हमें तो अपना परिश्य हम कैसे दें और यह यूटूब पर इंग्लिज स्कोकेन की मेरी दूसरी वीडियो होगी जहां आज मैं आपको यह बताऊंगा कि डेली लाइफ में ऐसे बहुत सारे सब्द होते हैं जिनको हम फ्रिक्वेंटली मतलब कि सबसे ज़्यादा बार बार हम उन्हीं सब्दों का पर्योग करते हैं हिंदी में तो अगर उन्हीं सब्दों की इंग्लीज हम जान जाएं तो इसका मुक्तब आप यह भी कह सकते हैं कि आधी इंग्लीज तो हम ऐसे ही जान जाएंगे अगर आप यह सुच्टे हैं कि मैं पहले क्लास करूंगा जब पूरी इंगलिस मुझे आ जाएगी तब मैं बोड़ना सुरूं करूंगा इसा कभी नहीं होगा गुधिनी कभी नहीं आयगा आपकी पूरी हो हैं कि यह भासा है कि आपको सबसे पहले सबसे चाहिए नफको है उन उन सब्सक्काइम का प्रयॉग सबसे ज्यादा करें जिनका में हिंदी नहीं सब्सक्रेशे उनकी इंगलिस खोज करके उनका पयोग करना शुरू कीजिए उनकी प्रैक्टिस शुरू कीजिए मैं प्रॉमिस करता हूं कि आप एक महीने में भी इंगलिस बोलना सिख सकते हैं बसरते आपको अपनी प्रस्टनालिटी पर ध्यान देना होगा आपको थोड़ा केरफुल रहना होगा बोलते समय हम लोग आज की इस क्लास को सुरू करते हैं और आज का यह जो क्लास है वह स्पेशल है केवल दिन भर में उन सब्दों के लिए जिनका प्रेव हम सबसे अधिक करते हैं तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं सैलूटेशन की दिन मतलब कि हम किसी को प्रणाम करते हैं नमस्तार करते हैं है तो आज हमारी हैन्ट में यह गुड मॉर्णि गुड आस्टरून गुड इबनिक गुड नाइट आ चुकी है मैं दोबारा इसे आपको बता के अब बात करें उससे थोड़ा सा आगे बढ़ने के तो जब हम किसी से बिलते हैं तो मिलने पर उसे बोलते हैं क्या जिस उसे बोलते हैं good morning वो हमारा क्या लगता है वो हम जानते हैं इसे गुद मॉर्णिंग सर गुद मॉर्णिंग अंकल या दोस्त है तो गुद मॉर्णिंग राहूर या फिर जो भी आपका रिष्टेदार हो आपे भी जांदव कि आपका जो अपना स्वगा भाई है उसको छोड़कर ख साबकर चचेरा भाई अंतलब आपका अपना भाई नहीं है वह आपके मौसी का लड़का है मामा का लड़का है चाचा का लड़का है तो आपका कजन हुआ हैャय करजन सब्द आता है तो अर्थ यह आता है कि वह भाई तो है पर अपना नहीं है वह मामा का फुवा का मौसे का लड़का है अच्छा इसी तरफ बहन भी होती है अगर मेरी बहन है तो वह सिस्टर है और मेरी मौसी की लड़की है मामा की लड़की है फुवा की लड़की है चाचा की लड़की है तो में चफिरी ममेरी कुखेरी या मौसेरी पहन हुई तो उसको भी हम कजन ही कहेंगे अब सबसे बड़ी डिपिकल्टी यह आती है कि लोग आते हैं कजन ब्रदर और कजन सिस्टर नहीं होता कि वर कजन होता है अब आप यह कह सकते हैं कि राधा इस माई कजन तो राधा तो लड़की का नाम है इसका मतलब कि आपकी कुखेरी ममेरी चचेरी बेहन में राम इस माई कजन राधा लड़का हुआ यह आपका भाई है तो आप कि वन अपने प्रणाउन और नाउन से बता सकते हैं कि वो भाई है कि बैहन है आपको और ऑफिज बाद कर दो नहीं है और या बहन की बात कर दो कजन ब्रण और गजन सिस्टर यह दो कंसेप्ट्ट्ट का मतलब होता है ममेरा प्रुखेरा चचेरा और मोसेरा भाई और बहन तो आपका भाई है तो ब्रदर है और आपके भाई के अलामा जितने भी भाई आपके हुए अब सब आपके करशन करें आपकी बेहन आपकी सिस्टर हुई लेकिन आपकी बेहन के अलामा जितनी और भी बेहने आपकी लगती है वो सब आपकी करशन करें ठीक है एश्टों की बातशा तो जाहें मामा हो फुफा हो चाचा हो व। तकन चाचा भी एंकल है और इनकी पतनिया , ज्ली फुवववफ मामी व। और चाची यह हमारी अंकल और उनके बच्चे कजिए ठीक है तो गुड मॉर्निंग अंकल गुड मॉर्निंग आंटी गुड मॉर्निंग राहूल अब एक और चीज है हमारे मैं इस पेसली जो विडियो बना रहा था बस किनी चीओं के लिए बना रहा हुआ यह जो चीज है कि हम अपने पिता कहते हैं एक मुसल्मान आपने कहता है अब्बू मार को कहता है अम्मी और भाई को कहता है भाईजन बहन को कहता है बूबू एक हिंदू आप्मियां वह कहता है पापा मम्मी भाईया और दीदी तो सर्फ जब अगर यह इंग्लिस बोल रहे हैं मान दीन को गुड मॉर्णिंग कहना है तो क्या बढ़ेंगे गुड मॉर्णिंग फादर अब्डू या पापा उसको तो ही उसमें कहते हैं फादर तो क्या वह यह नहीं पादर नहीं वह अपने फादर को जिस नाम से बुलाता है वही नाम यूज करेगा बुड मॉर्णिंग अब्डू बुल मॉर्णिंग पापा रिष्टो की जो नाम आपने दिये हैं उसी नाम से उसे पुकारे हैं हां और किसी और से हम बात कर रहे हैं कि मेरे अब्डू एक डॉक्टर है तो कि मैं अब्डू को बुला नहीं रहा हूं तो मैं बुलूंगा रिस्तो के नाम को वही नाम रहने दिया थे गुड्मार्णि अंब्धु गूंग पापा गूर्मार्णिंग अंदुक विद्मार्णिंग मभाईजन गूम्हानिंघ़िया तियुल्हां गूम्हानिंघ़िया गूम्हानिंघ़ियो ठे उप स्कूना एक्वन्हानिक, सीशंकर इलिए। आपके रिए बुचित रहा है कि यह बाते रही संबोधन से समय ठीक है अब हम ज़रा सा आगे बढ़ते हैं तो इंगलिस्ट की दुनिया में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला सब्ध है एक्स्क्यूज मी यह समझें वह सब्ध बन चुका है जो आज के सिस्टा चार का एक पार्ट है आज के समय में सिस्टा चार का एक हिस्ता है एक्स्क्यूज मी मतलब जब हिंदी बोलते समय आप किसे करते हैं अहां रहुल हां चार्टा इधर आई यह जो आपके एक्स्प्रेशन दे रहे हैं हां ए अरे इन सब्धों के लिए आप इस्क्यूज मी जैसे माल के लटता वहां खड़ा है और आपको सहीर कहना चारते हैं एभाई इधर अब बोल सकते हैं स्क्यूज मी कम यह आपके हाथ में एक चावी है और आप इस चावी को किसी को देना चाहते हैं आप चावी लेकिंगे उसके पास जाएंगे और उसे बोलेंगे स्क्यूज मी आपकी चावी आप क्लास में बैटे हैं क्लास कर रही है आपको कोई कोशन अपने टीचर से पूछना है आप बोलेंगे स्क्यूज मी सर्ड इसको जरा दुबारा बता दीजी यानि कहने का मतलब है किसी को अपनी तरफ आकरसित करना अपनी तरफ उसके ध्यान को लाने के लिए हम स्क्यू अफ आप क्या कर रहे गया है और वेने और आपकी तरफ देखता है तो आप करते हैं वहां क्या कर रहे हूँ इसको हिरूस में आप कैसे बोलेंगे इसकցूज मी किअ वहां क्या कर रह रह यह एक्स्प्रेश् just आपका दोस्त, आपके बगल में बैठा है, अब उसे खता रहें, ए मुझा देखना, आप इन बोसे हैं, excuse me, excuse me, ये देख, तो ये excuse me वो सब्द है, जो आपके बात की सुरुवात करेगा किसी से, उसी से आप उसे बोलने की सुरुवात करेंगा, और ये बहुत ही effective word है, अगर इसका परेगु नहीं कर रहे हैं, तो आपके समय में आपको assist भी समझा जा सकता है, असभ्यमाना जा सकता है, तो आप बातों में excuse me का जी भर के इस्तेमाल कीजिए, जहां भी आपको मौका मिलता है, इस बोलने से चुकिये मत, बहीज़क आपके सब्द का इस्तेमाल Excuse me, मैं आ रहा हूं, Excuse me, रुको, Excuse me, इधर हूं, Excuse me, आपकी चाहिए, Excuse me, Sir, इसको एक बार और बताएगा, Excuse me, एक कप्चाहिए और, यह, एकस्पेशन से, आपको लाइन में खड़ेगे, आप जा रहे हैं करें, और एक विक्ती आपके बगल में खड़ा है, आपको यह पता आपको बजने लगा, किसी की कॉल आ रही है, अब बोलेंगे, Excuse me, Sir, और आपको लेके बाहर चाहिए, यह वो तरीका है, जहां हम लोगों का ध्यान अपनी को खिचते हैं, ताकि वो मुझे देखें, और वहां पर एक बहुती सुटेपल वर्ड है, Excuse me, मैं आपके बता रहा हूँ कि सब को जितनी चाहता, आपको यह हो सक बहुत है, लगाईए, इस सब को यह वो तरीका है, बहुत ही बहतरीन सब्देगे, जहां बोलते हैं किसी को, Sorry, यह तो मतलब कि एक अनपढ़ आदमी भी आज के समय में, इस सब को बोलना बहुत अच्छे से जाता है, कि Sorry कहां बोलना है कि Sorry, चोटी चोटी गल्दियों के ल Sorry, बोल सकते हैं, जहां भी आपको लगता है कि आपकी थोड़ी सी भी गल्ती है, कि आपसे गलत हो रहा है, वहाँ पे आप Sorry बोलना है, और इसको habit बनाएं, जैसे माल लिए मैंने स्कूल उठाया, और किसी के साथ पासा सट गे, बहुत Sorry, मैं नीचे उतर रहा हम, और मेरा प बात करते समय, आपने उस विक्ती से सुना, आप क्को बात करें हैं, बहुत, हाँ, ठीक है, आप नंबर बोलिये, मैं नोट कर लेता हूँ, तो आप लिख रहे हैं, एक, फाई, टू, वण, अब यहाँ पे उसने कुछ बोला, लेकिन आपको वो स्थाह से सुनाई नहीं है, प्रिक से बोलना, क्या बोले हो, 0 तो इस-स को पूछने के लिख रही आप बोले कि सौरी, और से बोलना है, 85, 21, आप अपने 0 स्रहित से नहीं सुना, ते आप हिंदी हों क्या, अच्छा, 0, उसको बोल सकते हैं, तो 0, 5, 0, 6, 7, इस तरह से इस्सक्राइब होता है जो बाते आपको किलियर सुमाई नहीं नहीं उनको दुबारा पूछने के लिए आप सौरी समख का इसक्राइब तो सौरी न सिर्ष छोटी मुटी घजकियों पर बल्कि अगर नहीं हो पा रहे हैं आप तो उस समल्द पर ही आप इस बात को पूछ सकते मन किसे से बाटची चाथ कर रहे हैं तो दो लोग अगर बात कर रहे हैं और उसमें कुछ कहा और इसमें सापसा नहीं सुना तो वहां भी वो सौरी बोलेगा ठीक है? तो सौरी सब्द का इस्तेमाल भी आप जितना जादा करेंगे आज के समय में उतना जादा अच्छा है अब इसमता है थैंक्यू सब्धू थैंक्स अगर आप गलती की आपने और आपके अनुसार वो गलती बहुत बड़ी है आपकी गलती बहुत बड़ी होगी जैसे माले मैं बगल से निकल रहा था और किसी की किताब फट गई गिर के फट गई मेरे सब्सक्राइब टेबल पे एक स्टीचे का ग्रास रखा हुआ था मेरे हां से लगकर वो ग्लास मेंचे गिर के तूट गया है तो यह बड़ी गलती इस लिए रियो ड़ी औन से रूड़ी सटमुछ बऋट दूख वह मेरे इसकाश्य अब बहुत अमे जाबाहा सब्सक्राइब ल Brady मेरे यह यां बीजी Dzमतार वो नहीं है, आएं, यह I और M को आप बोलते हैं, I am, I am, I am really very sorry, I am really very sorry, sorry, I am really very sorry, तो यह जादा sorry बोलने का तो लगता है, आपको लगता है बहुत बढ़ी बद्रकी हुए है, तो आप बोल सकते हैं, I am really very sorry, अच्छा, थैंक्स सब का इसने माल कहां करते हैं, जब आपको लगता है, जन्ने बाद बोलना चाहिए किसी को, वेटर को आपने काहाँ चाहे लेकर आए, उसने तो आपका काम कर दिया, अब बोलती है उसको, थैंक्स, थैंक्स, आपने बगरवाले से कलम मांगे, इस्क्यूस आपने सड़क पे लिफ्ट मांगे, लिफ्ट, वाइक वाले ने आपको, आपके जशने असन तक, आपके मंजिल तक आपको पहुंचा दिया, थैंक्स, आपने कोशन पुछा, मैंने बता दिया, थैंक्स, जहां भी आपको लगता है कि आपका काम हुआ किसी के द्वारा, आ आपके फाइदे के दिये था और किसी और ने किया, वाँ आपसो बोलिये थैंक्स, और आप बहुत ज़्यादा थैंक्स होनना चाहते हैं, आपको लगता है कि नहीं बहुत बड़ा काम कर दिया उसने मेरे लिए, वाँ आपको बोलिये, थैंक्स, अलोट, आपको बहुत बह मैं जा रहा था रास्ते से, मैंने एक बाइक वाले को रुक गया, मुझे बैठाया उसमे, उसको कहीं और जाना था, पर मुझे अकेला उसमे देखा, रात के दस बज रहते, तो पहले उसमे मुझे मेरे घर पे पहुंचा दिया, और फिर वहां से रोके वह अपने घर जाएग इसका मतलब तो यह हुए, उसने मेरी बहुत बड़ी मदद कर दी, तो मैं वहां उसके बोलूंदा, था, THANKS A LOT, आपका बहुत बहुत भनेबाद, दिल से भनेबाद हो, THANKS A LOT, THANKS, NORMALLY, और जादा बोला होतो, THANKS A LOT, पहली बहुत गत्ती होतो, सॉरी, लिकि जब बहुत जादा गत्ती फिर करा नहीं होतो, I am really, very sore, इस नमर में आ रही है आपको अब आपको कोई बात नहीं है वो जाता है बगती किसी से भी हो सकती है कोई बात नहीं है आपको सकते है इस ओके इस कोई बात नहीं कोई इस ओके आपको कुसे बोला जहीं है कोई बात नहीं है यह तो क्योंन पर अपको किसी क्या से मेरा पहसं नीचे गिर गया ओचने मुझаєञे सोरी हुलिया स्यक्वारता हुआ वहतना जयुक visto कोई बात लिए अठीक है जो साथ है पर अप्वारता हैं अन्छोग객 सांव ट्थीटion कोई सारी तरहा है धूत है कोई सान्ल सान के कउके हैं पर काम के खरिते हैं फिर हमारी रहे हम कोई साथ ध हमारी मैं उत्तर में दूंगा उसे स्वागत है इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं आपने मांगा था मैंने आपको दे दिया मेरे पास था इसमें थैंक्यू कहने ही क्या बात है अब इतना नंबा नहीं बोलेंगे बंबात नहीं कोई बात नहीं इसके इस होती है मैंसलों मेरे टेवल के उसने पाणी अर्खा जो एक तेवल के उसने पाणी अर्खा जो या थैंक्स अलोड उसने क्या कहा मैं संदों मैं संदों मैं सब्सक्राइब करें अब देखिए अब मैं आपको कुछ चोटे सब्सक्राइब का आप स्पीमे बुस्ते हैं क्या आप साथा हरी है क्या आप साथा हरी आप सहारी हो यदो है अड़िन और अगेनि मान सहरी नहीं मैं सहारी हो क्या प्स्टुरेट्ट है हाँ मैं स्टुरेट्ट या कि नहीं मैं स्टुरेट्ट नहीं हूए मैं नोह कैं सो nya तो मकलर किसी की दुशे मैं बातों क्या आप यह है अगर आपके हैना चाहते हैं कि हां मैं वो भी हूँ तो उसका एंशल होगा Yes, I am, हां मैं हूँ उसमें पुछ से पूछा, Excuse me, are you a English teacher? करेंगा Yes, I am Excuse me, क्या आपके English teacher है? तो रहे का, हां मैं हूँ Yes, I am, Excuse me, are you a Vihari? Yes, I am, Excuse me, are you a vegetarian? Yes, I am, Excuse me, are you Indian? Yes, I am, हां मैं Indian हूँ हां मैं साकाहरी हूँ हां मैं English का एक सिच्छत हूँ इतनी बात को बनाने के हम को यह कह सकते हैं Yes, I am, नहीं नहीं, मैं मांसाहरी नहीं हूँ No, I am not No, I am not Are you a non-vegetarian? No, no, I am not Are you a mathematics teacher? No, I am not Are you Marathi? No, I am not जहां आपको बोला है की हां मैं हूँ वहां Yes, I am और जहां आपको बोला है की नहीं नहीं, मैं नहीं हूँ वहां बोल सकते हैं No, I am not Are you a student? Yes, I am Are you a parents? No, I am not Are you a vegetarian? क्या आप साकाहरी हैं? Yes, I am Are you a non-vegetarian? No, I am not Are you a criminal? क्या तुम्हें कातन को बाद ही हो? No, I am not तो यह हां और मा के दबाद हैं? अच्छा अच्छा और तभी हमने यह जवाब देना होता है जैसे कि इसने पूछा खाना खा लिए? हां खा लिए चाय पी दिए? हां पी पढ़ाई कर लिए? कोचिंग से आ गए? हां आ तो हिल्म देख लिया आपने? तो जिस काम को पूछा जा रहा है कि क्या यह काम आपने कर लिया क्या आपने चाय पी लिया क्या आपने भोजन कर लिया क्या आपने यह फिल्म देख लिया क्या आप कोचिंग से आ गए क्या पी स्कूल से आ गए क्या आपने पढ़ लिया क्या आपने सुन लिया इतने अगर कोई कोश्चन आपसे पूछ रहा है कि क्या ये काम तुमने कर दिया अगर आप ये कवना साहते हैं कि हां कर दिया तो आप बोल सकते हैं इस ऐस हां किया सकते हैं कि मत जिए हैं दुए है कि अपने तोय कि पूच्य करों इसिता तरहाँ है येस, I have प्रमोद, क्रिस्त्री देवरी तुमने येस, I have आज का ख़बार पढ़ा आपने येस, I have Have you had your bed tea क्या आपने अपनी चाह पिली येस, I have Have you had your lunch क्या आपने अपना खाना खा लिया येस, I have क्या आपने रमयर प्ट्री Yes, I have I have आपने प्ट्री आप ये ये नहीं अभितत नहीं पढ़ा तुमने कने क्या आपने और कऊपने पढ़ा येस, I have आपने पूरी क्रिफ़री देखली 6 Times क्या आपने चाह पिली येथ लिए बीनो क्या आपने अपना होमवर्क कर लिया नौ नौट यहां मैंने कर लिया मैंने देख लिया यह नहीं नहीं मैंने अभी तक नहीं पढ़ा नौट यह नहीं नहीं कि आब जवाब देरें है जैसे जिए किया बुरी और करह को पल पने आता है कर सकते हैं है..? कि आपको परफुर चलाने आता है लोग उस्तें आपसे तो इस तरह का जबाब देंगे yes I can हां मैं चला सकतर हो सकते हैं मोहन क्या तुम्हें काल चलाने आता है मोहन क्या उतर होगा yes I can पर मोहन do you know how to speak English क्या तुम्हें रिजी बोलने आता है yes sir I can प्रमोज do you know how to swim क्या तुम्हें तैरना आता है yes sir yes I can हां मैं क्या सकतर हो तुझे आता है प्रमोज can you operate the computer क्या तुम्हें चला सकते हो yes sir I can हां मैं चला सकता है प्रमोज can you operate Facebook yes sir I can प्रमोज can you play football yes sir I can प्रमोज can you speak Marathi no sir I can't नहीं मुझे नहीं आता है नहीं मैं नहीं कर सकता है प्रमोज can you fly airplane क्या तुम हवाई जाह धुडा सकते हो no sir I can't नहीं sir मैं नहीं हुडा सकते है प्रमोज can you suit an animal उसमें इंग्रिस के सब्सक्राइब तो आप इन सब्सक्राइब इससे आपको इस बहुत अच्छे आएगी बहुत सुंदर तरीके से आप धीरे धीरे अपने हिंदी को स्मार्ट हिंदी करते करते हैं तो मैं आप इंग्रिस तक आज़ाएँ लास्ट की 15 सीजे मैं आपको बताता हूं अब इस लिसम खतम होगा हमारा आप किसी से मिले मेरा एक दोस्त हम उससे मिला और गरां उससे मिलाल नोजदा है क्या चल रहा है तोसर बोसकता हम उन्हें इम्नोहन वर चै बंौन मौहन वर्स आप वर्सआ वर्सेरिस आपन प्या चै रहे है? ची आप कर रही वर्सकॉर बसको क्या हो रहा है आजकर उसके इस की पास दोइन्स वो कहेगा नथिन स्पेसल कुछ खास नहीं वही इस अपीक़ उससे से और भाई क्या होना है आजकल कि fö वही होना है नूटाने चल्गा रहा है कुछ इस पढ़ा रहा है वही बढ़ा ही रहा है यहरी इस समत हो कि मैं ने कुछ नंहीं किया उसको बोलेंगे, nothing special, कुछ खास नहीं चलता है, वहीं पढ़ा दो है, nothing else, कुछ और नहीं, वहीं काम अप्राइब है, यहीं, what's up, का answer आग दे सकते है, nothing special, or nothing else, what's up, क्या हो रहा है अचल, कुछ खास नहीं, कुछ मैया नहीं, वहीं हो रहा है तो हमिसा करता हूं, nothing special, nothing else, आग खाना खारें, और मा चावल दे रहे हैं, हम कहते हैं, बस, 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 इतना है, और थाल नहीं, तो बस, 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 करो, उस तो बोलेंगे, it's too much, it's too much, बहुत है, पेट बढ़्या रहे हैं, पानी दे रहे हैं, कोई जब से दे रहा हैं, बोलें, अब ग्लास भरने वाला है, अब भर के पानी उससे नीचे इढ़ेगा, आप बोलेंगे, it's too much, it's too much, हो गया, बस करो, बस करो, बहुत हो गया, तो बढ़ा है, बस करो, बहुत हो गया, बहुत हो गया, हो गया, आप हम वह सकते हैं, it's too much, फूरा भी नहीं, जरा भी नहीं, तनिक भी नहीं, not a bit, not a bit, माने कहा, फघ्रा तो चावल्दू, नोट a bit, फट्रा भी नहीं, क्या आपके पास चीनी है, सासरी थो फूराम भी नहीं, not a bit, क्या आपके कमरे में मैं आके सो सकता हूं जगा है आपके कमरे में थोड़ा भी जगा नहीं थोड़ा भी नहीं थोड़ा भी नहीं थोड़ा भी नहीं थोड़ा भी नहीं एकदम नहीं के लिए बोल सकते हैं नौ अच्छा यह सब्सक्राइब पैकप मतलब समय नहीं जैसे मानी जीए कि मैं नीचे बैट पढ़ रहा था मैंने कहीं भुक्स में रख्ष हूँ है कहीं लाकोफ है जाता है मेरा मार्कस हैं स्केचिस में सारे समान फैला के बैटके पढ़ लो तो अब माय करती है कि ये साने वाले हैं ज़री से पैकप करो कि या निए ज़ी से अपने इंसामानज को समेट लो इकक अठा कर लो इक अठाकर उसे समेट सोने जाना है देहां विश्टर पें इसचाय कपड़े परेगरे भी मिस अ compressed का चाहिअ है और्छे मेंट लगा उसे द्स ऑधा YouTube कि इनको दिक देख सोहन या ददना नौबजी ट्रेन है पैकप करके पहुच जाना। यानि अपना सामान लेकर पैकप करना समय पैकप करना। आगे सब्सक्राइब रिष्ट, असर्ड् भरोसा रखा येकीन रुखा। भरोसा रखा। मैं भरोसा रखिए उपावारा किसी के साथ अम्यान नहीं था रेस्ट असर्ड बहुरोसा रखिए मैं टाइम पर आजाना है रेस्ट असर्ड मैं टाइम पर आजाना है रेस्ट असर्ड आप ठीक हो जाएंगे रेस्ट असर्ड आप बहुंदी ठीक हो जाएंगे रेस्ट असर everything will be fine सब ठीप है रेस्ट असर अच्छा मेरा चोटा भाई था उसने का भीयाद जर आपने गाड़ी की चावी भी जाना है तो मैंने ना कहा दिया तो वहां तो को हो गया है कि मैंने का हां ये लो हां ये लो ये लो अब ये लो की इनिस क्या है ये लो की इनिस है है ये लो हां ये लिगो ये लो या इसके लिए बहुत आसान हो टेकिट अपर भी कर सकते हैं तेकिट इसका अजिकतर वहां पिया लाता है तेकिट का जहां कोई समान नीचे रखा हुआ था और आपको और कुछे उठा लेजी वहां टेकिट का पर पहले से ये ग्लास रखा तो यहां होता है टेकिट लेकिन अगर आप अपने हां से उसको पकड़ा रहे हैं तो आप कहते हैं हीर यूओ हूँ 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 आपकी इसमें सहायता कर दे मानेजे आपको समने आप से एक कोशन पूछा आपको यार नहीं था बगभबाले सांथे ने दिरसे लिखा दिए आप बता के बैठ गए आप उसको बोलेंगे थैंक्स फोर दफेवर थैंक्स फोर दफेवर साथ देने के लिए धने लागे थैंक्स पूर दफेवर कि देट एनफ काफी है इसे मैं पढ़ा रहा हूं और ज़िए काफी है इतना पैसा मेरे लिए काफी है इतना मेरे लिए काफी करते हैं कियां किया Keeping तेंड किय mash इंगलिस मोलना सिखाएं की क्यों नहीं बिलकुल सिखांजलिया काम सिखाने का हैँ क्यों नहीं है का सैदक मैं आपके घर पे कल नहीं आ सकता का क्या तो आपको मेरी खातीदारी करने पड़े है कि यूरे यूत कि neighborhood आपके घर पर लाओंगा तो आप देशाए पिदाएगा ना क्यों नहीं वाई नॉट बूरा है इतना बेकार है ना फाल एबसर्ट किसी की बुराई करने कितनी बुरी बात है अब बुराई करने किसी की बुराई करना हो थाल एबसर्ट परिच्छा चल रहे फिल्म देखना हो इपने बुरी बात है आपने सुचाई नहीं था उनसे बात हो रही थी कि हाँ मैं पॉर्सो चौथार उपक्त मेरे गर पे आजा मैं जैसे ही आप बाहर निकले लोग कार्सक्त सामने आपके खड़े थी अपने का वाट आप प्लीजन्ट सब्राइज अपने तो चौगा दिया यार ऐसी कुछी हो से अपने पापा मुझे सेमशंक का जेसरें तो सामको पापा एपन लेके शर्ण आई आपको आइफोन वाट ताफ प्लीजन्ट सफ़राइज यार मदा आ गया वाव वरकाप प्लीजन्ट सफ़राइज चलता मात कोते हुए हुए को लिशेन आ। मैं अखटम करने जय रहा हूं, यह विडियो आख रहा है… लिशेन आल इस विडियो इस वीडियो एंद अ टुर थु तर गटे लिए कसा तो अचिन्ता अम औरकिर भशम मन बहुत उख स्प Запाप मतल ला दोट और भोरी सब ठेब zadगाल तो यह कुछ ऐसे सब्दों थे जिनका प्रयोग करके आप इस वीडियो को तीन बार चार बार पांच बार चलागे देखें और इसका प्रयोग आप अपनी डेली लाइट में करें वादा करता हूं एक सब्दां के अंदर आप अपनी डेली हैबिट के 45 प्रतिसब सब्दों का आप बोलने लगेंगे और लोग नोटिस करेंगे कि इस वाइक सब्दों की में चिंजिंग आ रही है